हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मध्यकालीन इतिहास की शुरुआत करते हैं आज से। अब सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार आधुनिक भारत का इतिहास आएगा और बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार मध्यकालीन भारत का इतिहास आएगा। क्योंकि एग्ज़ाम को ध्यान में रख करके समीक्षा अधिकारी, उत्तर प्रदेश पीसीएस या स्टेट पीसीएस या अदर वनडे एग्ज़ाम को ध्यान में रख करके ये क्लासेस डिजाइन किए जाते हैं, जिसमें आप सभी लोगों का सहयोग, उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ जितने हमारे दर्शक हैं, और आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। साथियों, मध्यकालीन भारत का इतिहास इस्लाम के उदय से और भारत में प्रवेश तक और भारत में 1200 ईस्वी तक 712 और 1200 से लेकर के 1707 तक औरंगजेब की मृत्यु तक मध्यकालीन का फेज रहता है। इसमें हम इस्लाम के उदय के बारे में चर्चा आज करेंगे। इस्लाम का उदय मक्का में होता है। ये, ये भारत है, ये महाद्वीप है एशिया, और यहाँ पे ये लाल सागर है, और यहाँ पे अभी सुएज नहर नहीं बना हुआ तो इसलिए ये जुड़ा हुआ है अफ्रीका महाद्वीप से। और इधर ये एशिया, यानी कि ये जो क्षेत्र है ये इस्लाम के उदय का क्षेत्र है। ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं ये इस्लाम के उदय का क्षेत्र है। एक तरफ लाल सागर है तो दूसरी तरफ फारस की खाड़ी है, और यहाँ पे हिंदू कुश पर्वतमाला है। ये हिंदू कुश पर्वतमाला है और इसे पाकिस्तान का बॉर्डर भी कह सकते हैं आप। और ये आपका हिमालय है, ये आपका हिमालय है। यानी कि यहाँ से जहाँ पे मक्का में हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म होता है और कैसे वो भारत में आकर के इस्लाम का आधार देते हैं और कैसे मध्यकालीन भारत में हमारे इस्लामिक युग प्रारंभ होता है, इन सभी को हम क्रमशः देखेंगे। हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में, 570 ईस्वी में हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म मक्का में होता है। मक्का वह स्थान है जहां पर बुद्धिस्ट लोग, बुद्धिस्ट निवास करते थे। साथियों, आपको ज्ञात हो तो मैं आपको बता दूं कि पूरा मध्य एशिया, अरब, मिस्र, यानी कि पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया, श्रीलंका, मंगोलिया, ये सभी के सभी बौद्ध धर्म के अनुयायी हो चुके थे, बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और यहाँ पे बुद्ध की पूजा बहुत जोर शोर से होती थी। लेकिन कहा जाता है कि हर समय का एक समय होता है और हर दौर का एक दौर होता है। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में होता है। हजरत मोहम्मद साहब अभी हजरत नहीं कहलाते हैं, अभी उनका नाम है मोहम्मद साहब। उनका नाम है मोहम्मद, नाम है मोहम्मद। मोहम्मद साहब के पिता का नाम है अब्दुल्ला और माता का नाम है अमीना और चाचा का नाम है अबू तालिब और पत्नी का नाम है खतीजा। मोहम्मद साहब का जन्म जब 570 ईस्वी में होता है, इनके जन्म के पहले ही इनके पिता का मृत्यु हो जाता है, यानी अब्दुल्ला साहब का अब्दुल्ला साहब का इंतकाल हो जाता है। यानी हजरत मोहम्मद साहब जन्म लेते हैं कि उसके पहले उनके पिता का साया हट जाता है और जन्म लेने के छः साल पश्चात इनके माता अमीना बेगम का जन्म हो, सॉरी, अमीना बेगम का इंतकाल हो जाता है। यानी कि छः साल के होते होते हजरत मोहम्मद साहब अपने वालिद और अपनी अम्मी को खो चुके होते हैं। यानी हजरत मोहम्मद साहब ने बहुत ही कम समय में अपने माता पिता को खो दिया। अब इनका लालन पालन इनके चाचा अबू तालिब करने लगे।
अबू तालिब महोदय कुरैश जनजाति कबीले के मुखिया थे। देखने में तो सुनने में कितना अच्छा लग रहा है कि इस कबीले के मुखिया थे, लेकिन वास्तविकता यह था कि कबीला ये बहुत छोटा था और अबू तालिब बहुत गरीबी में जीते थे। और इसलिए जब मोहम्मद साहब का लालन पालन हुआ तो बहुत अच्छी परवरिश इनकी नहीं हुई, बहुत गरीबी में हुआ। हज़रत मोहम्मद साहब बहुत ही चिंतनशील व्यक्ति थे। कहा जाता है, मैं हमेशा कहता हूँ कि जिसका अभाव होता है उसी का भाव होता है। जिस कबीले के मुखिया थे अबू तालिब महोदय, उसका नाम था कुरैश कबीला। कुरैश कबीला कुरैश कबीला एक जनजातीय कबीला था और ये भगवान बुद्ध की मूर्ति मूर्ति से अपना लालन पालन और अपनी आजीविका चलाते थे। कुरैश कबीले के लोगों का काम ही था बुद्ध की मूर्ति बनाना, उसका व्यवसाय करना और उसी से संबंधित अपनी आजीविका को चलाना। हजरत मोहम्मद साहब इन सब चीज़ों को देखते देखते एक बार ऐसा बोल बैठे कि जो हम लोग मूर्ति पूजा करते हैं ये शायद सही नहीं है और हमें इसे बंद कर देना चाहिए। जब ऐसी बातें ये करते हैं कहाँ पे, कुरैश कबीला के यानी अपने कबीला के लोगों को, तो इनके कबीले के लोग इनको ऐसी दृष्टि से देखते हैं कि इसको पता नहीं क्या हो गया है, जो हमारा जीवन यापन चलाता है, जिससे हम रोटी खाते हैं, उसी को बंद करने की बात करता है, दूसरा साधन क्या है मेरे पास। साथियों, आपको ज्ञात हो तो मक्का, मदीना, ये सब जो क्षेत्र हैं ये सब रेतीले क्षेत्र हैं, ये सब बंजर क्षेत्र हैं। यहाँ पर आपको खेती के यानी अन्य साधन बहुत कम मिलेंगे। या तो आप पशुपालन कर सकते हैं, बकरी है, भेड़ है, या तो आप कुछ ऐसी जीविका चला सकते हैं जिससे कि तत्कालीन रूप से आपकी आवश्यकता तो पूर्ण हो जाए, लेकिन अभी आपको वहाँ पे कोई भी सरप्लस रखने की व्यवस्था नहीं थी। वर्तमान में है कि तेल है, ये सब है, उस समय में तेल है कि क्या है इसका कोई मतलब था ही नहीं, न तो इतने संसाधन थे कि तेल निकालते। आज तो यहाँ के लोग सबसे अमीर माने जाते हैं, लेकिन तब गरीबी थी। कुरैश कबीले के लोगों ने मोहम्मद साहब का विरोध किया और उन्हें अपने यहाँ से जाने का आदेश दे दिया।
इन्होंने कहा कि आप जो भी बात करते हैं वो हम लोगों के समझ में नहीं आता है, आप जाइए। इसके पहले आपको बता दें कि हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म जो है 570 में हुआ। जब ये 25 वर्ष के हुए तब एक खतीजा नाम की विधवा थी, 40 वर्ष की विधवा, उनका नाम था खतीजा, और ये बहुत धनी महिला थी। ये बहुत धनी महिला थी। मोहम्मद साहब ने इनसे विवाह कर लिया। मोहम्मद साहब ने खतीजा नाम एक विधवा से जब विवाह कर लिया तो इनके पास में संसाधन की व्यवस्था बन गई। यानी एक धनी महिला से इन्होंने विवाह किया था तो इनके पास धन संपदा आ गया और खतीजा ने इनको हर तरह से मदद किया, जिससे ये अपने मंसूबों में कामयाब होने के तरफ बढ़ चले। धीरे धीरे हजरत मोहम्मद साहब अपने चिंतनशील प्रवृत्ति के कारण ईश्वरी गुण में लीन होते चले गए। एक समय आता है, एक समय के पश्चात इन्हें ज्ञात होता है कि कोई एक ऐसी शक्ति है, कोई एक ऐसा ईश्वर है, कोई एक ऐसी परमात्मा है जो निराकार है, लेकिन मुझे कुछ उपदेश देना चाहता है। इन्होंने उन्हें अल्लाह का नाम दिया। मोहम्मद साहब ने कहा कि अल्लाह का हुक्म है कि मैं उनका प्रचार करूं, अल्लाह का हुक्म है कि मैं उन्हें मानूं, अल्लाह का हुक्म है कि मैं दीनहीन की सेवा करूं। हज़रत मोहम्मद साहब की ज़िंदगी बहुत दिलचस्प है। हज़रत मोहम्मद साहब जब रास्ते से गुजरते थे तो इनके चिंतनशील प्रवृत्ति के कारण लोग इनसे घृणा करते थे, और करे भी क्यों ना। जब आपकी आजीविका का आधार ही आपको खंडित नजर करने वाला कोई सामने बोल रहा हो, वो अलग बात है कि वो सत्य बोल रहा है कि असत्य बोल रहा है, उस समय क्षणिक मात्र में ये नहीं आभास होता है कि मेरे लिए उपयोगी है या अउपयोगी है। लेकिन आजीविका छीनने का डर लोगों के मन में था, इसलिए हजरत मोहम्मद साहब के साथ ये लोग कई प्रकार के अनैतिक कार्य करते थे। हजरत मोहम्मद साहब का समय बीतता गया और एक महिला नित्य प्रति हजरत मोहम्मद साहब जब गली से गुजरते थे तो ऐसी किंवदंतियाँ हैं, कही जाती हैं कि वो डेली हजरत मोहम्मद साहब के ऊपर कूड़ा फेंक देती थी।
एक दिन इत्तेफाक से उस महिला का बीमार होना, बीमार पड़ गई और उसने कूड़ा उनके ऊपर नहीं फेंका। हजरत मोहम्मद साहब वहाँ पे घंटों खड़े रहे कि शायद उसने ध्यान न दिया हो, लेकिन जब उन्होंने देखा कि कूड़ा नहीं आया तब वो उसके दरवाजे पर गए और फिर उसे मिलने गए। मोहम्मद साहब ने उस महिला से कहा कि आपने आज मेरे ऊपर कूड़ा क्यों नहीं फेंका? तो उसने कहा कि मैं बीमार हूँ और मैं आपके ऊपर कूड़ा फेंकती थी, इससे आप नाराज़ नहीं हुए? उन्होंने कहा कि इससे अगर आपको शांति मिलता है तो मैं नाराज़ होने वाला कौन हूँ। हज़रत मोहम्मद साहब का एक अलग गुण था। वर्तमान के जो इस्लामिक गुट बन गए हैं उनको नज़रअंदाज कीजिए तो हज़रत मोहम्मद साहब के गुण किसी ईश्वरीय गुण से कम नहीं थे। हज़रत मोहम्मद साहब ने जब उस महिला के दवा कराया और वो महिला स्वस्थ हो गई तो उसने हज़रत मोहम्मद साहब के विचारों को मान लिया और उसने मूर्ति पूजा को त्याग दिया। अब इसमें हज़रत मोहम्मद साहब को उनके जो दर्शन थे, एक ईश्वरवादी दर्शन, निराकार ईश्वर की दर्शन, हज़रत मोहम्मद साहब के जो एक ईश्वरवादी निराकार के जो दर्शन थे उसमें अब तीन लोग इनके समर्थन में आ गए। पहले तो इनकी पत्नी थी खतीजा, और दूसरा वो महिला जिसको इन्होंने दवा कराया था, इलाज करवाया था। और माना जाता है कि इनके चाचा अबू तालिब इनके चाचा अबू तालिब ये इनके एकेश्वरवादी भावना से तो सहमत नहीं थे, लेकिन कुरैश कबीले से इनको समर्थन देते रहे। मोहम्मद साहब को ज़रूरत की चीज़ें सारी मुहैया कराते रहे। ऐसे इनका समर्थन न देना या इनके बातों सहमत न होने का दो कारण हो सकता है, क्योंकि कुरैश कबीले के लोग नहीं चाहते थे कि हजरत मोहम्मद की बातों को माना जाए, और जो कि अबू तालिब उसके मुखिया थे और इससे इनका कुछ आजीविका चलता था, इसलिए शायद वो इनका समर्थन करते थे अंदर से और ऊपर से इनके बातों को सहमति नहीं दिए। लेकिन एक समय के पश्चात इनकी पत्नी खतीजा और अबू तालिब दोनों का इंतकाल हो गया। कहा जाता है जब ईश्वर परीक्षा लेता है तो आपके सारे रास्ते बंद करने का दिखावा करता है, वास्तविकता कुछ और होता है। हज़रत मोहम्मद साहब की पत्नी भी अब नहीं रही, माता पिता पहले ही नहीं थे, चाचा अबू तालिब भी नहीं रहे। अब हज़रत मोहम्मद साहब को कुरैश कबीले से भी कुछ मदद मिलना समाप्त हो गया। जब कुरैश कबीले से भी इनको मदद मिलना समाप्त हो गया, अब यहाँ के लोग हज़रत मोहम्मद साहब से नफरत करने लगे। इस समय हज़रत मोहम्मद साहब से लोग इतना नफरत करने लगे कि इनको अपने प्रचार प्रसार के लिए भगा दिया और मक्का से भाग करके लोग यहाँ तक कि इनकी जान से मार देने की कोशिश भी करने लगे, क्योंकि अब चाचा अबू तालिब का हाथ भी सर से हट गया है और साथ देने वाली पत्नी भी अब नहीं रही। अब हज़रत मोहम्मद साहब को लोग मक्का में नहीं रहने देने का ऐलान कर दिए। जो कुरैश कबीले के मुखिया बने, उन्होंने हज़रत मोहम्मद साहब से कहा, आप मक्का को छोड़ दीजिए। हज़रत मोहम्मद साहब 632 ईस्वी में मक्का से मक्का से मदीना को हिजरत कर गए। यानी हिजरत को कहते हैं निकाला, देश निकाला, देश निकाला। यानी जब वो हिजरत किए, उसे हिजरत बोला जाता है, और हिजरत से ही हजरत नाम जुड़ा। और वो मोहम्मद साहब, मोहम्मद से हजरत मोहम्मद हो गए और नाम के आगे साहब लग गया। अब वो हजरत मोहम्मद साहब कहलाने लगे। ये हजरत शब्द हिजरत जो यहाँ मक्का से मदीना उनको भेजा गया, तमाम प्रकार की यातनाएं दी गई हजरत मोहम्मद साहब को, तो उन्होंने फिर मक्का छोड़ करके 632 में मदीना पहुँच गए। सॉरी, 622 में, 622 में वो मदीना पहुँच गए। इस समय इनकी उम्र बावन साल की थी। जब ये मदीना पहुँचे, अब इनके सामने दो बातें थीं, क्योंकि मदीना के लोगों ने तो इन्हें आमंत्रित तो किया था, लेकिन वो सब के सब बुद्धिस्ट थे। कहा जाता है कि जित-, जितने भी धर्म भारतीय उपमहाद्वीप में जन्मे, वो सब के सब उदारवादी थे, चाहे वो बौद्ध हों, जैन हो, या आप ब्राह्मण धर्म समझ लीजिए, लेकिन ब्राह्मण धर्म एक सनातनी धर्म है तो इसे आप संस्कार के रूप में समझिए। लेकिन बौद्ध और जैन जब इनकी उत्पत्ति भारत में हुई तो इन्होंने हर किसी को, हर किसी के अंदर भगवान के गुण देखे। कहा जाता है कि आपकी उत्पत्ति का परिवेश आपका भविष्य निर्धारित करता है। मैं किसी धर्म विशेष पर टिप्पणी नहीं करता हूं, लेकिन जिस तरह की प्रवृत्ति में हजरत मोहम्मद साहब को मक्का से मदीना भेजा गया, उस तकलीफ़ को, उस दर्द को उन्होंने झेला और मदीना में लोगों ने इनका समर्थन किया और मदीना में लोग जो है हज़रत मोहम्मद साहब के दर्शनों को कबूल किए और सबसे पहले लोग मदीना में ही इस्लाम को कबूल किए। इस्लाम को कबूल किए और इस्लाम के पांच मानक थे। इस्लाम मानने वाले को पांच मानक के रूप में माना गया और हज़रत मोहम्मद साहब ने अपने अनुयायियों से कहा कि पहली बात तो आप नमाज पढ़ेंगे पांचों वक्त का, पांच वक्त का नमाज पढ़ेंगे, आप कलमा पढ़ेंगे, आप ज़कात देंगे, आप तीर्थ करेंगे यानी मक्का का यात्रा करेंगे, हज करेंगे। नमाज, कलमा, ज़कात, तीर्थ यानी मक्का या हज का यात्रा करेंगे और रोज़ा रखेंगे। यानी हज़रत मोहम्मद साहब ने इन पांचों बातों को अपने इस्लाम के मानक के रूप में माना। कलमा, कलमा में एक शुद्ध पाक शब्द है, उसमें कहा गया है या इलाही लिल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह, अल्लाह अकबर अल्लाह। ये बातें एक उचित भांति हैं, जैसे हिंदुओं में कहा जाता है ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। इस्लाम में भी वो सारी बातों को मेंशन किया गया। हज़रत मोहम्मद साहब ने पांचों वक्त का नमाज पढ़ने का जो कारण बताया, इसमें इंसान के मस्तिष्क शांत रहता है, अपने लक्ष्य को याद करता है और ईश्वर का ध्यान करता है, पापों का प्रायश्चित करता है और जिसके अंदर ये समस्त गुण आ जाएंगे वो कभी अन्याय नहीं करेगा।
इस्लाम यानी मुसलमान, मुसलमान मुसलमान का मतलब होता है मुसल्ले ईमान, ईमान को कायम रखने वाला। जिसका ईमान कायम रहे वो मुसलमान कहलाता है, और जो स्वयं की इंद्रियों को बस में कर ले वो इस्लाम ग्रहण कर ले। यानी इस्लाम एक ऐसा गुण है जिसमें किसी भी प्रकार के अन्याय को सहन नहीं करना और अन्याय स्वयं नहीं करना, दोनों बातें निहित होती हैं। इसीलिए पांचों वक्त का नमाज पढ़ने का हजरत मोहम्मद साहब ने अपने इस्लाम के मानक के रूप में दर्शाया। कलमा पढ़ना और जकात देना। जकात एक बटा चालीस भाग लिया जाता था धनी मुसलमानों से, यानी कि दो पॉइंट पाँच प्रतिशत। धनी मुसलमान अपने पूरे आय का दो पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग जकात के रूप में, जकात के रूप में देगा। हजरत मोहम्मद साहब ने कहा कि हर मुसलमान को अपनी ज़िंदगी में कम से कम एक बार हज की यात्रा करनी चाहिए, यानी मक्का का, यानी तीर्थ यात्रा करनी चाहिए। साथियों, हजरत मोहम्मद साहब ने गरीबी को देखा था, हजरत मोहम्मद साहब ने स्थितियां देखा था जिसमें बहुत प्रकार के लोग गरीबी से, भुखमरी के शिकार होते थे। हजरत मोहम्मद साहब ने दिमाग लगाया और बुद्धिमानी का परिचय भी दिया कि इंसान जो बड़े धनी मुसलमान हैं या धनी व्यक्ति हैं वो किसी गरीब की पीड़ा को कैसे समझेंगे। तो उन्होंने कहा आप रोज़ा रखिए, और उन्होंने एक पाक महीना रखा, रमज़ान का महीना। रमज़ान का महीना एक ऐसा पाक महीना होता है जिसमें एक माह तक माना जाता है, लगभग तीस दिन तक रोज़ा रखा जाता है, यानी उपवास रखा जाता है। वो भी उपवास बिना पानी के, बिना भोजन के। एक समय के पश्चात रोज़ा तोड़ करके अफ्तारी की जाती है। अब रोज़ा रखने के भाव से जो अमीर मुसलमान थे उन्होंने उस दर्द को महसूस किया कि यदि मैं तीस दिन तक भूखा रहता हूं तो मेरी ये हालत होती है, तो जो गरीब व्यक्ति पूरा हमेशा भूखा रहता है, कभी एक वक्त की रोटी पाता है कभी नहीं पाता है, वो कैसी ज़िंदगी जीता होगा। यानी कि इस्लाम में आया समानता।
और सबको साथ बैठा करके भोजन करने की प्रवृत्ति आई और जो धनी मुसलमान थे उन्होंने जकात देना कबूल कर लिया। यानी उन्हें समझ में आ गया कि मुझे जकात क्यों देना चाहिए, क्योंकि मेरे कमाई में इनका भी हक है। और उन्होंने अपना जकात का जो 2.5 प्रतिशत देना शुरू किया, वो गरीब मुसलमानों में रमज़ान के समय में या अन्य महीनों में वितरित करने का प्रावधान किया गया। इनके पढ़ने के लिए अलग स्कूलें नहीं थीं, इसलिए मस्जिदों में स्थान दिया गया। हज़रत मोहम्मद साहब ने इन लोगों को विकसित करने की पूरी प्रक्रिया बना लिया। हज़रत मोहम्मद साहब ने इतना प्रवृत्ति करने के पश्चात फिर भी एक स्थान तो चाहिए हर किसी को, एक छत चाहिए हर किसी को, अपने कार्यों को करने के लिए एक क्षेत्र चाहिए हर किसी को। हज़रत मोहम्मद साहब भी उससे छूटे नहीं थे। उन्होंने स्वयं को कभी भगवान नहीं कहा। हज़रत मोहम्मद साहब ने कहा, मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, मैं अल्लाह का दूत हूँ, पैगंबर हूँ। अल्लाह के हुक्म मानना हमारा कर्तव्य है और उसे प्रचारित करना हमारा कर्तव्य है। हज़रत मोहम्मद साहब ने उस अल्लाह, उस ईश्वर की कामना किया जो दिख तो नहीं रहा है लेकिन है जरूर। उस निराकार पर ब्रह्म की उन्होंने कल्पना किया कि जो वर्तमान के मूर्ति पूजक हैं उनसे हट करके है। आप इसे कह सकते हैं प्रकृति, लेकिन मानना ना मानना अलग अलग लोगों की अपनी भावनाएं होती हैं। हर किसी धर्म का, हर किसी संप्रदाय की अपनी भावनाएं हैं। हज़रत मोहम्मद साहब ने स्वयं को कभी ईश्वर नहीं कहा, उन्होंने कहा मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ और हमें अल्लाह के विचारों को प्रसारित करने का, अल्लाह के विचारों को लोगों तक पहुंचाने का और इस्लाम का प्रचार करने का दायित्व तो दिया गया है। यानी कि हम लोगों में इस्लाम प्रचारित करें और इस्लाम कबूल करवाएं। कुछ जगह पे तो यह भी मिलता है कि हज़रत मोहम्मद साहब ने कहा जो इस्लाम को न माने उसको मनवाइए, चाहे उसके लिए युद्ध ही क्यों ना करना पड़े। लेकिन कहीं पर मिथक होता है। हज़रत मोहम्मद साहब जैसे बुद्धिजीवी ऐसा शब्द कहेंगे, थोड़ा नहीं समझ में आता है कि ऐसा बोलेंगे, उन्होंने नहीं बोला होगा, लेकिन समय के साथ में हर धर्म जो है परिवर्तित हो जाता है। इस्लाम को प्रचारित करने का इनका जो कार्य था वो इन्होंने किया। साथ ही एक क्षेत्र के लिए इन्होंने तलवार उठाया।
हज़रत मोहम्मद साहब ने कहा कि हमें अपने ईमान के लिए, हमें अपने मान के लिए, हमें अपने शान के लिए अगर तलवार उठाने की ज़रूरत पड़े, यानी अन्याय के खिलाफ तलवार उठाया, अन्याय के खिलाफ उन्होंने तलवार उठाया और पहला राज्य, पहला इस्लामिक राज्य मदीना में बनाया। पहला इस्लामिक राज्य उन्होंने मदीना में बनाया, मदीना में स्थापित किया। और इसके लिए हज़रत मोहम्मद साहब को तीन युद्ध करने पड़े, तीन युद्ध करने पड़े। पहला युद्ध उन्होंने लड़ा बद्रा का युद्ध 624 ईस्वी में। दूसरा युद्ध लड़ा उहुद का 625 ईस्वी में, और तीसरा युद्ध लड़ा डिच का 627 ईस्वी में। यानी कि हज़रत मोहम्मद साहब के जीवन में ये तीन युद्ध महत्वपूर्ण हैं। इन्होंने तीन युद्ध लड़ने के पश्चात मदीना में एक इस्लामिक राज्य स्थापित किया और अब इनका विस्तार होना प्रारंभ हो गया। हज़रत मोहम्मद साहब का विस्तार दो तरह से शुरू हुआ। एक तो जब मदीना में यहाँ पर इन्होंने अपना राज्य स्थापित किया तो एक कबीला इधर युद्ध के विस्तार के लिए और एक इधर मक्का के विस्तार के लिए चलना शुरू हो गया। हज़रत मोहम्मद साहब इस विस्तार शुरू ही करते कि बहुत जल्द ही 632 ईस्वी में इनका देहांत हो गया। अब हज़रत मोहम्मद साहब का देहांत हो गया तो हज़रत मोहम्मद साहब ने अपना कोई उत्तराधिकारी नहीं नियुक्त किया था।
और ना इन्होंने अपने उत्तराधिकार के बारे में कुछ बोला था। तो अब हज़रत मोहम्मद साहब के इस गद्दी को प्राप्त करने की लालसा कई लोगों में जागने लगी। कुछ लोगों का मानना था कि हज़रत मोहम्मद साहब जिस कबीले के रहे हैं, उसी कबीले के किसी को बनाया जाए। और कुछ लोगों का मानना था कि जो इस्लाम का प्रचार अच्छे से कर सके और जिसका तलवार में धार तेज हो, उसे उस कबीले का मुखिया बनाया जाना चाहिए। लेकिन उनके बाद में चार प्रमुख खलीफा हुए। नंबर एक, अबू बकर। नंबर दो, उमर। नंबर तीन, उस्मान। और नंबर चार, अली। अबू बकर महोदय पहले खलीफा बने। खलीफा का मतलब था कि पैगंबर साहब के अनुयायी और इस्लाम का प्रचार करने वाले प्रथम उत्तराधिकारी। इसी को याद रखिएगा, आगे आधुनिक भारत में आप खिल्लत की बात करेंगे, सल्तनत में खिल्लत की बात करेंगे, तो ऐसे शब्द जो खलीफा हैं यहीं से निकला था। अब अबू बकर महोदय जब पहले खलीफा बने तो इन्होंने 11 सैनिक दल बनाया, 11 सैनिक दल बनाया और उस 11 सैनिक दलों में से कुछ मध्य एशिया की तरफ निकल गए, एक दल मक्का को जीतने निकल गया और एक दल मिस्र को जीतने निकल गया। यानी कि इस्लाम का प्रचार होना और प्रसार होना शुरू हो गया। तो साथियों, जो दल मक्का में गया, मदीना में गया, जो दल मिस्र में गया, इनका भारत से तो कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जो दल मध्य एशिया के तरफ बढ़ा, मध्य एशिया में बढ़ करके इस क्षेत्र पे जब कब्जा किया, गजनी, मध्य एशिया, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, इन सब जगह पे, तो वहाँ पे बुद्धिस्ट को समाप्त करते हुए इस्लाम का प्रसार हुआ और इन्हीं के माध्यम से फिर भारत में इनका एक तरफ पहले अरब आक्रमण करेंगे और बाद में तुर्क आक्रमण करेंगे और भारत में प्रवेश होगा। यही मध्यकालीन इतिहास में इस्लामिक आधार था। अब इन चार खलीफा के बारे में हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद में आगे हम आते हैं।
अबू बक्र। अबू बक्र साहब पहले खलीफा बने 632 में और 634 तक ये रहे। दो साल के अंदर इन्होंने अपना सारा कार्य किया, उसके बाद ये इनका इंतकाल हो गया। एक साल के अंदर अंदर इन्होंने संपूर्ण अरब, यानी जो ये अरब पार्ट है ये, इसको जीता और साथ ही साथ इधर इराक और सीरिया पे, जो इराक और सीरिया है ये पड़ोसी देश हैं, यहाँ पे पड़ोसी थे, इन पर आक्रमण किया। 11 सैनिक दल का इन्होंने गठन किया था और अबू बक्र ने 11 सैनिक दल गठन करने के पश्चात एक वर्ष में ही संपूर्ण अरब को जीत लिया और साथ ही चेल्डिया, जो वर्तमान इराक है उसे पहले चेल्डिया कहा जाता था, चेल्डिया और सीरिया पर आक्रमण किया। यानी इन्होंने सीरिया पे आक्रमण किया और इराक पे आक्रमण किया। 13 अगस्त 634 ईस्वी को अबू बक्र साहब की मृत्यु हो गई। जब 13 अगस्त 624 को, 34 को अबू बक्र साहब की मृत्यु हुई, उसके बाद उमर बनते हैं खलीफा नंबर दो। यानी उमर साहब खलीफा बनते हैं 634 में और ये 644 तक रहते हैं, यानी 10 साल ये रहते हैं खलीफा। इन्होंने जो काम किया, एक तो सीरिया को कब्जा किया, यानी सीरिया को कब्जा करके राज्य में मिला लिया। अब ये राज्य बढ़ करके हो गया ऐसे मिला लिया। और साथ ही मैंने बताया था कि यहाँ पे ये लाल सागर है और ये मिस्र है, यानी कि इस पूरे पार्ट को भी उमर साहब ने मिला लिया। अब ये भी इस्लामिक हो गया। यानी कि उमर ने दो काम किया, एक तो सीरिया को मिलाया और दूसरा मिस्र को मिलाया। अब इतना करने के बाद जब क्षेत्र बड़ा हो गया तो उमर ने देश को प्रांतों में बांट दिया। मक्का, मदीना, सीरिया, मिस्र, इसे सब एक प्रांत बना करके उन्होंने प्रांतों में बांट दिया। तीसरे खलीफा बने उस्मान 634 में, सॉरी 644 में।
जब 644 में उस्मान खलीफा बने तब उनकी उम्र थी 70 वर्ष। 70 वर्ष का व्यक्ति जब खलीफा बनता है तो इनके सामने कई चुनौतियां आ गईं। इनके समय में पक्षपात, ईर्ष्या और स्वार्थ की भावना इतनी प्रबल हो गई कि लोग इन्हीं पे लांछन लगाने लगे कि ये हज़रत मोहम्मद साहब के द्वारा बनाए गए बनी हाशिम कबीला को, देखिए हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था कुरैश कबीला में, लेकिन जब हज़रत मोहम्मद साहब को निकाला दे दिया गया और जब इन्होंने एक अलग राज्य बनाया तब उसका नाम पड़ा बनी हाशिम कबीला, यानी राज्य का नाम पड़ा बनी हाशिम, हज़रत मोहम्मद के नाम से जाना गया। हज़रत मोहम्मद साहब के अनुयायियों ने कहा कि उस्मान साहब हज़रत मोहम्मद साहब के कबीले यानी बनी हाशिम की उपेक्षा कर रहे हैं, उसे इग्नोर कर रहे हैं, उसे दरकिनार करके अपने लोगों को इस पद पे यानी बड़े पदों पे नियुक्त कर रहे हैं। कहा जाता है एक समय आने के बाद विरोध हर किसी का होता है, चाहे वो अच्छा व्यक्ति हो या बुरा। उस्मान साहब का विरोध इतना बढ़ गया कि लोग इतने ज़्यादा आतुर हो गए इनको हटाने के लिए कि ये कुरान की आयतें पढ़ रहे थे और 17 जून सत्रह सौ चौवन को इनकी हत्या कर दी गई। यानी कि राज्य के पद के लिए इस्लाम में पहली हत्या के रूप में सामने आया, उस्मान साहब का हत्या कर दिया गया। 17 जून को, 17 जून सत्रह सौ चौवन को उस्मान साहब की हत्या कर दिया गया। चौथे खलीफा हुए अली। अली साहब, इन्होंने कूफा को अपनी राजधानी बनाया। ऐसा इन्होंने इसलिए किया क्योंकि अब साम्राज्य बड़ा हो चुका था और एक छोर से पूरा साम्राज्य को नियंत्रित करना थोड़ा कठिन था, इसीलिए इन्होंने कूफा को अपनी राजधानी बनाया। कूफा को राजधानी बनाया और इनका काम केवल इतना था कि ये खलीफा थे और उस कार्यों को देखने में सक्षम थे जो इनके पूर्वजों ने इनके हाथ में दिया था। लेकिन इतना विरोध और इतना विद्रोह होने लगा इनके समय में और 25 जनवरी 661 ईस्वी में अली साहब की मृत्यु हो गई। मतलब आपको याद रखना है चार खलीफा हज़रत मोहम्मद साहब के बारे में जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, और चार खलीफाओं के नाम क्रमशः पूछे जाते हैं। अबू बक्र, उमर, उस्मान और अली, ये चार जो है क्रमशः खलीफा के नाम पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, इसे याद रखना है। अली साहब की मृत्यु 25 जनवरी 661 ईस्वी में हो जाती है। अब अली के पुत्र हसन को खलीफा चुना जाता है, लेकिन हसन साहब खलीफा का पद मुआवियों के नेतृत्व में छोड़ के चले जाते हैं और मदीना चले जाते हैं। मुआवी कौन थे? वो हजरत मोहम्मद साहब को मानने वाले थे, लेकिन इन लोगों की खलीफात को स्वीकार नहीं करते थे। इसलिए मुआवी काफ़ी विद्रोही प्रवृत्ति के हो गए थे, बहुत लड़ाकू प्रवृत्ति के हो गए थे। तो हसन महोदय ने इनके पक्ष में खलीफत का पद छोड़ करके और वो स्वयं मदीना चले गए। हसन साहब कहाँ चले गए? मदीना। यानी कि कूफा में राजधानी था, कूफा से मदीना चले गए। मदीना आज भी जो है इस्लामिक तीर्थ यात्रा का गढ़ है, तो वहाँ चले गए। किंतु कूफा की जनता ने मुआवियों को स्वीकार नहीं किया। उन्होंने हजरत मोहम्मद साहब के पुत्री फातिमा का पुत्र हुसैन, हुसैन को खलीफा बनाया। और मुआवियों ने अपना नेता यजीद को चुना। अब एक म्यान में दो तलवार तो रह नहीं सकते, युद्ध असंभावी हो गया और दोनों की सेनाएं करबला के मैदान में उपस्थित हुईं और युद्ध हुआ। युद्ध में हुसैन साहब शहीद हो गए, यानी यजीद यानी मुआवियों का विजय हुआ। और यहीं पे शिया और सुन्नी इस्लाम के दो गुट हो गए, जो आज तक बरकरार है और दोनों एक दूसरे से समय समय पर लड़ते रहते हैं। यानी कि जब हुसैन साहब का करबला में शहीद हो गए हुसैन साहब, तब मुआवियों के हाथ में सत्ता आ गई और यही रहा इस्लामिक उत्थान और उनके खलीफाओं का दौर। इसके बाद क्रमशः धीरे धीरे विस्तार होता जाएगा। गजनी, मध्य एशिया, ईरान, इराक, सीरिया सब पर इस्लामी का कब्जा हो जाएगा और अब वो भारत के तरफ, यानी कि पहला आक्रमण भारत में 712 के तहत मोहम्मद बिन कासिम के तहत अरबों के माध्यम से किया जाएगा। तो मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।